Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने आपको क्विक सेटिंग को एडिट करना जो है सिखाया है। इस वीडियो में आप लोग ये सीखोगे कि अगर आपके notification panel में कोई टॉगल बटन ऐसा है जो आपको चाहिए लेकिन वो है नहीं, या फिर आपको जो नहीं चाहिए और वहाँ पर एक्स्ट्रा है, तो आप उसको हटा सकते हो या फिर किसी एक नए बटन को वहाँ पे ऐड कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको चाहिए लाइव ट्रांसक्राइब, वहाँ पर जो है ब्लूटूथ का बटन है, तो आप ब्लूटूथ के बटन को हटा के वहाँ पे लाइव ट्रांसक्राइब ला सकते हो। या फिर आपके पास यहाँ पर सामने एयरप्लेन मोड नहीं है तो आप चाहते हो कि notification panel में आपको एयरप्लेन मोड का बटन मिल जाए, तो आप कैसे ला सकते हो क्विक सेटिंग से, वही आज की वीडियो में हमने बताया है। तो जो लोग जानते हैं क्विक सेटिंग को एडिट करना वो लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं जानते वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहे। यहाँ पर बहुत सारे लोगों के सवाल थे कि सैमसंग के फ़ोन में मोबाइल डेटा का ऑप्शन notification panel में नहीं आता है, तो वो ऑप्शन हमने आपको ला के दिखाया है कि कैसे आप सैमसंग के फ़ोन में भी क्विक सेटिंग में से अपने मोबाइल डेटा को, मोबाइल डेटा वाले टॉगल को notification panel में भी ला सकते हो। इवन किसी भी बटन को, किसी भी टॉगल बटन को आप अपने notification panel में कैसे ला सकते हो, यही आज की वीडियो में हमने बताया। Telegram WhatsApp group about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए तो वो भी वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। दोस्तों सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा आसान हो गया, मतलब आपको नीचे टाइटल बटन के बाद सब्सक्राइब बटन मिल रहा है, तो अगर आपके पास सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है नीचे, आप लाइक करने जाओगे तो लाइक से पहले अब आपको सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा। तो अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक पे क्लिक जरूर करें, इस वीडियो को सभी के साथ शेयर जरूर करें ताकि जानकारी जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। तो मैं हूं आपका दोस्त जीतू राज, चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। तो दोस्तों हम लोग सबसे पहले notification panel में देखेंगे कि कौन कौन से ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलते हैं, और फिर उसके बाद मैं आपको कोई एक ऑप्शन ऐड करके जो है बताऊंगा क्विक सेटिंग में से। बहुत ही आसान है और आप लोग जो है इसे यूज़ कर सकते हो ताकि सारे ऑप्शन जो है आप लोग बड़ी आसानी से एक्सेस कर पाओ। तो ओपन करेंगे notification panel को पहले।
Notification shade. Flashlight off dot comma button.
यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन है flash light,
Airplane mode off dot comma button.
airplane,
Screen recorder on dot comma button.
screen recorder, Bluetooth, sound
Bluetooth on dot comma button. Sound on dot comma button. Wi-Fi off dot comma comma button.
और वाईफाई, इतने ऑप्शन है। उसके बाद Open setting का ऑप्शन आ जाता है बाद में,
Open settings button. Applications are using your microphone.
इतना कुछ नहीं है, ठीक है। आगे कोई भी टॉगल नहीं है, इतने बटन्स है। तो अब हम लोग जो है यहाँ पर ये जो फ्लैश लाइट है उसकी जगह पे या फिर ब्लूटूथ की जगह पे कुछ और लाकर देखते हैं। तो हम क्विक सेटिंग खोलेंगे,
Quick settings.
ठीक है। हमने क्विक सेटिंग खोल लिया। क्विक सेटिंग खोलने के लिए आपको तो पता है दो बार स्वाइप करोगे notification panel के, के लिए, नीचे दो फिंगर से दो बार स्वाइप करोगे तो क्विक सेटिंग खुल जाता है। उसके बाद मोर ऑप्शन में चलेंगे,
zero one zero three. Media at eleven seventeen p m.
यहाँ पे मोर ऑप्शन ढूंढना है आपको।
Fold image zero one zero eight. Stop button. On self draw collapse. zero one thirteen. Media out mobile media output. Device control. Wed November eleven seventeen. More options. New content available. Button.
More option में जाएंगे, यहाँ पर हम
Pop-up window. Quick panel layout.
edit पे चलेंगे, Edit buttons में चलेंगे, आपको मिलेगा एडिट बटन्स, इस पर क्लिक करेंगे।
Edit buttons. Quick settings. Quick settings editor.
अब यहाँ पर क्विक सेटिंग एडिटर आ गया। यहाँ पर नीचे की साइड में आपका notification panel है, ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर सारे Buttons होंगे।
Off. Airplane. Mode.
देखिए airplane mode, screen recorder,
Button. Screen recorder. Button. And quick. On. Bluetooth. Button. On. Sound. Button. And quick settings panel.
ये नीचे की ओर सारे मतलब होम बैक ओवरव्यू के ऊपर आपके जो notification panel के बटन है वो दिखेंगे सारे,
Off. Airplane. Off. Flashlight. On. Mobile. Day off. Mobile. Hotspot. Screen recorder. Button.
है ना। अब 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 ये जो है ये सारे बटन है, ये बताएगा।
And quick settings panel.
देखिए
Off. Mobile. Hotspot. Button. And quick settings panel.
Quick setting panel में है ये, लेकिन हमें notification panel में इसको लाना है। अब जो बटन क्विक सेटिंग में नहीं है वो इस तरह से बताएगा। देखिए यहाँ पर
Live transcribe. Button. Not in quick settings panel. Button.
देखिए live transcribe not in quick setting panel, ये बटन जो है क्विक सेटिंग में नहीं है। ये बटन आपको कहाँ मिलेगा? ऊपर आपका ईयरपीस, जहाँ से आप फोन आने पर कान से सुनते हो ना, उसके बिल्कुल थोड़ा सा नीचे ये not in quick setting, यानी कि जो बटन क्विक सेटिंग में नहीं है वो बटन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। और जो बटन्स notification panel में है ये आपको कहाँ मिलेंगे? बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में। देखिए बॉटम लेफ्ट Corner में थोड़ा सा ऊपर करूँगे, Airplane mode है, Flash light है और यहाँ पर
Reset. Button. Off. Airplane. Mode. Button. And quick. Off. Flashlight. Button. Screen. Re- on. Bluetooth. On. Sound. Button. And quick settings panel.
on Sound है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर फ्लैश लाइट को हटाएंगे,
Off. Flashlight. Button. And quick settings panel.
इसको डबल टैप करके होल्ड करके हटा देंगे, उसको ऊपर की ओर स्लाइड करेंगे और लेके जाएंगे, छोड़ देंगे ऊपर की ओर। यहाँ पर देखिए
Touch and hold to move button. Paint extra dim. Button. Touch and calls. Sim text message. Off. Flashlight. Button. And quick settings panel.
अभी क्विक सेटिंग में इसको यहाँ से फिर से होल्ड करेंगे हम लोग,
On. Sound. Button. And quick on. Bluetooth. Button. Screen recorder. Button. And quick off. Mobile. On. Off. Flashlight. On. Mobile. Off. Flashlight. Button. And quick. Available buttons.
इसको हटा दिया हमने और यहाँ से हम स्क्रॉल करके उसको दूसरी जगह ले जाएंगे और यहाँ पर दूसरा बटन लेकर आएंगे।
On. Mobile. Data. Button. And quick settings panel.
अब हम यहाँ पर आ, कोई और बटन लेके आते हैं फ्लैश लाइट की जगह पे।
Sound. Live transcribe. Button. Sound notifications off. Flashlight. Button. Not music sync. Button. Not in music share.
अब यहाँ पे देखिए flash light यहाँ पर ऊपर आ गया।
Button. Not in off. Flashlight. Button. Not in quick settings panel.
देखिए not in quick setting panel बोल रहा है, पहले क्विक सेटिंग में बोल रहा था, अब not in quick setting बोल रहा है। हम यहाँ पर क्या लेके आएंगे, live Transcribe को हम अपने notification panel में लेके आएंगे, होल्ड करेंगे इसको और नीचे की ओर खींच लेंगे,
Live transcribe. Button. Not in quick settings panel. Button. Available buttons.
छोड़ देंगे और यहाँ पर देखते
Live transcribe. Button. And quick settings panel. Button.
देखिए live transcribe in quick setting panel में आ गया।
Off. Airplane. Mode. Button. Live transcribe. Button. And on. Mobile. Data. Button. And quick settings panel.
अब ये मोबाइल Data भी जो है यहाँ पर नहीं है, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, मोबाइल डेटा को भी उठा के ब्लूटूथ की जगह पे लेके आएंगे।
Off. Airplane. Mode. Live transcribe. Button. And quick on.
Sound button and quick settings panel off on Bluetooth button and
हम क्या करेंगे, यहाँ से ब्लूटूथ को भी हटाएंगे,
on Bluetooth button.
अब इसको उसको दूसरी जगह पे ले जाके छोड़ेंगे और यहाँ पर
Available buttons. Page two of three. Off portrait button and quick off icon nearby share button and quick power on mobile data button and quick settings panel.
Mobile data को हम ब्लूटूथ की जगह पे ले जाके छोड़ेंगे।
Available buttons.
Hold करके बस हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हैं,
On mobile data off Wi-Fi button and on mobile on sound button screen recorder button and quick settings panel.
ठीक है। अब अब ये डन हो गया, हम डन करेंगे।
Done button. Quick settings. eleven twenty p m.
अब हम पूरा होम कर देंगे।
One U I.
देखिए वन ईयर होम पर आ गया, home home,
Apps. Message. Settings.
ठीक है। हम वापस notification panel खोलेंगे।
Notification shade.
अब यहाँ पे बटन्स देखेंगे।
Live transcribe off dot comma button.
देखिए जहाँ पर फ्लैश लाइट था वहाँ पर लाइव ट्रांसक्राइब आ गया है,
Airplane mode off dot comma button.
airplane mode, screen recorder, sound,
Screen recorder on dot comma button. Sound on dot comma button. Mobile data on dot comma button.
mobile data on. जहाँ पे ब्लूटूथ था वहाँ पर मोबाइल डेटा आ गया है
Wi-Fi off dot comma comma button.
और वाईफाई ऑफ। और यहाँ पर आगे Open setting का बटन आपको मिल रहा है।
Open settings button.
तो सिंपल था, हमने क्या किया, सिंपल हमने बस notification panel खोल के जो है सारे बटन्स देख लिए, कौन से बटन कहाँ पर है। उसके बाद हमने जो है क्विक सेटिंग को खोला, ठीक है।
Lines.
क्विक सेटिंग को खोल लेने के बाद वो जो है एडिट मोर ऑप्शन में जाके एडिट ऑप्शन में गए, है ना, एडिट बटन्स पे गए और वहाँ पर सारे बटन्स आपको दिख ले दिखाई देते हैं।
Quick settings.
तो यहाँ पर होम बटन के ऊपर आपको notification panel के बटन्स दिखाई देंगे और ईयरपीस के नीचे आपको क्विक सेटिंग के बटन्स दिखाई देंगे, ठीक है। और जो है आपको अगर और बटन चाहिए तो आप पेज टू पेज थ्री पे भी जा सकते हो, जैसे हम लोग दिखाते हैं आपको। मोर ऑप्शन में चलेंगे,
Device eleven twenty-one p m. More option. Pop-up window.
Edit buttons में जाएंगे,
Quick settings. Quick settings editor.
ठीक है। क्विक सेटिंग एडिटर में आ गए, यहाँ पे पेज टू भी है, देखिए Page three, देखिए पेज थ्री, यहाँ पर भी सारे बटन्स है।
Page two of three. Page three of three. Text scan Q R code button and quick settings panel.
देखिए
Wi-Fi calling button and quick settings panel. Page one of three. Extra dim button not in quick settings panel button.
ये extra dim, sound notification, live caption, sync button, ये सब बटन जो है ना आप अपने notification panel में ला सकते हो या फिर क्विक सेटिंग में भी ला सकते हो।
Sound notifications button not in quick set. Live caption button not in quick set. Sync button not in quick settings panel button.
क्विक सेटिंग आपकी कहाँ मिलेगी, ये मिडल स्क्रीन पे मिलेगी और notification panel मिलेगा आपको home button, home back overview के ऊपर मिलेगा सारे टॉगल, मतलब तीन लाइन है टोटल, तीन लाइन है। होम बैक ओवरव्यू के ऊपर एक लाइन मिलेगी जो notification panel की होगी, उसके ऊपर थोड़ा सा वहाँ पर आपको क्विक सेटिंग की लाइन मिलेगी और सबसे ऊपर जो टॉप में लाइन होगी वो होगी जो है आपके जो क्विक सेटिंग में नहीं है, और ये रोज़ में होगी, यानी कि राइट राइट में आपको देखना है, लेफ्ट टू राइट आप स्क्रॉल करोगे तो आपको ये सारे बटन्स मिल जाएंगे बड़ी आसानी से। जैसे मैंने बताया अभी बॉटम में लाइव में टच करूँगा, देखिए Airplane है, live transcribe, mobile, ये सब सब ऑप्शन आपको right to left swipe करने पर मिलेंगे।
Page one of three. Off airplane mode. Live transcribe button off mobile hotspot. Screen on, on mobile data button and quick settings panel.
तो इस तरह से जो है आप जो है सारे के सारे जो है Changes कर सकते हो, सारे के सारे जो है Setting कर सकते हो और इस तरह से अपने क्विक सेटिंग को notification panel को जैसे आपको चाहिए वैसे एडिट कर सकते हो।
Quick set eleven twenty-three p m. Pause button. Stop button.
अब हमारे लिए कितना आसान हो गया, यहाँ पर सिंपल मोबाइल डेटा सामने ही आ गया या फिर लाइव ट्रांसक्राइब जो है सामने आ गया। notification panel में जो जो टॉगल बटन आपको चाहिए वो टॉगल बटन आप बड़ी आसानी से यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा, ज़रूर आप सभी को शेयर करोगे। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर करोगे। अब आपको नीचे टाइटल बटन के बाद ही सब्सक्राइब बटन मिल जाता है, तो अगर आपको वहाँ पर सब्सक्राइब बटन दिख रहा है तो नीचे जाके चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करो। मैं मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।